Hey guys, welcome to AG Tours. तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं top five cheapest countries to visit from india. मतलब पाँच ऐसे देश जिन्हें आप सस्ते में घूम सकते हैं इंडिया से। तो अगर आपका सपना है कि आप किसी दूसरे देश में जाकर वहाँ की संस्कृति के बारे में जानें और या फिर आप शौकीन हैं दूसरे देशों में घूमने के, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारी फर्स्ट कंट्री है sri lanka. sri lanka अपने प्राकृतिक सौंदर्य यानी कि नेचुरल ब्यूटी के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है और वहाँ की बायोडाइवर्सिटी भी बहुत अच्छी है। अब आपको ये जानकर हैरानी होगी कि आपको कोलंबो तक की टिकट सिर्फ तीन हज़ार दो सौ रुपये में मिल जाएगी और वो भी चेन्नई एयरपोर्ट से। तो आप इतने में sri lanka पहुंच जाएंगे और sri lanka में आपको पर डे का कॉस्ट भी छः सौ सात सौ के आसपास ही पड़ेगा, यानी कि आपका sri lanka का बजट एकदम कम में बनेगा। तो आप वहाँ पर जाके वहाँ की चीज़ें एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब हमारी दूसरी कंट्री है थाईलैंड। थाईलैंड अपनी नाइट लाइफ यानी कि पार्टीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा फेमस है। आपको वहाँ पर बहुत सुंदर सुंदर बीचेस भी देखने मिल जाएंगे और जो लोग हिस्ट्री लवर्स हैं उनके लिए भी थाईलैंड एक बहुत ही इंटरेस्टिंग प्लेस हो सकता है। इसके अलावा अब देखते हैं कि ये हमारे बजट में होगा या नहीं। तो आपको विशाखापट्टनम से थाईलैंड की फ़्लाइट सिर्फ तीन हज़ार दो सौ रुपये में मिल जाएगी और वहाँ पर आपको बहुत अच्छे हॉस्टल्स मिल जाएंगी जो कि सिर्फ पाँच सौ रुपये के अप्रॉक्स आपको पड़ेंगे। आपको वहाँ का दिन का खर्चा भी ज़्यादा नहीं, करीब सात आठ सौ रुपये में आराम से हो जाएगा। और जो सबसे चीपेस्ट मंथ है यानी कि वो महीने जिनमें थाईलैंड आपको काफ़ी कम में पड़ेगा, वो है मार्च से लेके अक्टूबर तक। आप अगर इन महीनों में जाओगे तो आपको आपकी थाईलैंड ट्रिप बहुत कम में पड़ेगी, यानी कि आपके बजट में। अब हमारी तीसरी कंट्री है मालदीव्स, यानी कि बहुत ही सुंदर और इंटरेस्टिंग कंट्री। इंडियंस ने मालदीव्स के बारे में बहुत सुना ही होगा क्योंकि यहाँ के सेलिब्रिटीज़ अपनी वेकेशंस मनाने मालदीव्स ज़रूर जाते हैं क्योंकि वहाँ का माहौल बहुत ही अच्छा है। तो आप भी मालदीव आराम से जा सकते हैं क्योंकि मालदीव्स के लिए आपको फ़्लाइट टिकट्स पाँच हज़ार के अंदर मिल जाएंगी और वहाँ पर आपको पर डे का खर्चा भी सिर्फ दो और तीन हज़ार के लगभग ही पड़ेगा। और एक और इंटरेस्टिंग बात कि मालदीव्स आपको वीज़ा फ्री मिलेगा क्योंकि मालदीव्स इंडियंस के लिए वीज़ा फ्री है। तो आप अपनी मालदीव की ट्रिप जल्दी से जल्दी प्लान कर सकते हैं।
तो हमारी फोर्थ प्लेस है कंबोडिया। कंबोडिया आपको सबसे सस्ता पड़ेगा मार्च से लेकर जून तक और आपको कंबोडिया के लिए फ़्लाइट सिर्फ पाँच हज़ार छः सौ रुपये में आराम से मिल जाएगी और वहाँ पर आपका डेली का खर्च भी छः से सात सौ रुपये के आसपास ही पड़ेगा। इसके साथ ही आपको वहाँ पर हॉस्टल सिर्फ पाँच सौ रुपये के आसपास मिल जाएंगे। इसके साथ ही आपको कंबोडिया के लिए वीज़ा सिर्फ एक ईजी ऑनलाइन प्रोसेस के द्वारा चार दिनों में ही मिल जाएगा। एक और बात बता दें कि कंबोडिया इंडिया से काफ़ी आपको सस्ता पड़ेगा क्योंकि one Indian rupee is equals to fifty five Cambodian riel, यानी कि काफ़ी कम। तो आप समझ रहे हैं ना, मतलब ये आपके बजट में आराम से बैठ जाएगा। तो आप एक न्यू कंट्री अपने बजट में घूम सकते हैं। तो हमारी फिफ्थ कंट्री है indonesia। indonesia में बहुत ही सुंदर जगह है बाली की, जिसके बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। indonesia अपनी नेचुरल ब्यूटी और बीचेस के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है। indonesia के लिए आपको फ़्लाइट बहुत ही सस्ते में, यानी कि सिर्फ छः हज़ार रुपये में मिल जाएगी। और एक और ख़ास बात कि indonesia indians के लिए वीज़ा फ्री है, तो I am sure कि आप indonesia ज़रूर जाना चाहेंगे और आप वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों की शॉपिंग भी कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो और अगर आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। And thank you very much for watching us.